हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो सारे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं the Bhawanipur educational society college का वन ऑफ द बेस्ट और डिमांडेबल कोर्स जो बीबीए है उनके बारे में बात करेंगे। काफ़ी लोग का इंक्वायरी ये आ रहा था कि बीबीए के बारे में बताइए, यहाँ का बीबीए का क्या पूरा प्रोसीजर है, एडमिशन से रिलेटेड क्या क्या हम अगर करेंगे ये डिग्री तो हमको क्या क्या बेनिफिट होने वाला है, और आप बीबीए करने के बाद यहाँ से आप फ्यूचर में क्या कर सकते हो और आपका आरओआई यानी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कैसा रहेगा यहाँ पे, और सारा चीज़ें बात करेंगे। अगर आप तीन साल यहाँ पे बिताने वाले हो तो कोर्स स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, फीस स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, वगैरह वगैरह। तो अगर आप बीबीए के लिए सर्च कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है, तो पूरा बने रहिए। होप ये वीडियो में आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए यहाँ से हम लोग जान लेते हैं। ये भवानीपुर एजुकेशनल सोसाइटी कॉलेज के वेबसाइट पे आ चुके हैं। अगर आपको भी जानकारी लेना है तो यहाँ पे आप आके ले सकते हो। ये साइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बीबीए के बारे में हम लोग जानेंगे, तो यहाँ पे खोलेंगे तो ये बीबीए के बारे में छोटा मोटा ये इन्होंने बता रखा है, get the best training to become a future business leader. तो यहाँ पे बेस्ट ट्रेनिंग मिलेगा, फ्यूचर बिजनेस लीडर आप बन सकते हो। Popular bachelor of business administration course that cover a wide range of topic from business economics. ये आपको बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में आपको कवर किया जाएगा। काफ़ी सारे टॉपिक आपका रहेगा, बिजनेस इकोनॉमिक्स रहेगा, मैथमेटिक्स रहेगा, अकाउंटिंग रहेगा, आपका स्टैटिक्स रहेगा, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट रहेगा, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर रहेगा, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट रहेगा, ये सारा चीज़ें रहेगा। इसमें स्पेशलाइजेशन के बारे में बता दे तो इसमें स्पेशलाइजेशन आपका marketing, finance, HR, management of global business है, ठीक है। तो स्पेशलाइजेशन आपको फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर में आपको ऑफर किया जाएगा। तो ये ये कोर्स आपका तीन साल का रहने वाला है क्योंकि ये वोकेशनल कोर्स है, ठीक है। और बीकॉम ऑनर जो रहता है वो चार साल का रहता है। तो ये चीज़ें क्लियर हो चुकी है। कैरियर प्रोस्पेक्ट के बारे में जान लेते हैं। अगर career career option after after BBA, अगर बीबीए करने के बाद आपको क्या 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 ये रहता है, तो the BBA bachelor of business administration is the most pursuing course in the country after student complete their twelfth. तो काफ़ी डिमांड रहता है ये ट्वेल्थ के बाद लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट ये करते हैं क्योंकि इंडस्ट्री के लिए ये चीज़ें काफ़ी रिक्वायरमेंट रहता है। और इसके बाद आप जॉब भी कर सकते हो। Why should you pursue a BBA degree, आपको बीबीए डिग्री क्यों करना चाहिए? तो बीबीए को course expand to to various employment opportunity let in future. It enhance the student ability in administration, banking, finance, marketing और सेल्स। तो आपको बहुत सारा एम्प्लॉयमेंट आपको ऑफर किया जाता है फ्यूचर में। आपको आप अगर आप एबल हो करने के लिए तो आप बैंकिंग में जा सकते हो, फिनांस में जा सकते हो, मार्केटिंग में जा सकते हो या सेल्स में जा सकते हो। ये आपके ऊपर है, आप किस बैकग्राउंड को आप चूज कर रहे हो, ठीक है। तो scope of B B A degree है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। Top courses after B B A, B B A करने के बाद कौन कौन सा आपके लिए टॉप कोर्सेस है, तो पहला है एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम है, आपको वो कर सकते हो। एम बी ए कर सकते हो, क्योंकि बी बी ए के बाद काफ़ी लोग एम बी ए करते हैं, ठीक है। एम बी ए कर सकते हैं। एम बी ए में बहुत सारा स्पेशलाइजेशन मिलता है, like supply chain management, like आपको tourism management, like hospitality management, बहुत सारा मिल जाएगा। उसके बाद पी जी डी एम का कोर्स कर सकते हो, सी ए भी कर सकते हो, कंपनी सेक्रेटरीट कर सकते हो, एल एल बी कर सकते हो जिसको लॉ फील्ड में जाना है, P G diploma in banking कर सकते हो, मास्टर इन फाइनेंस मैनेजमेंट कर सकते हो, बहुत सारे मास्टर इन होटल मैनेजमेंट कर सकते हो, पीजी इन डेटा साइंस कर सकते हो, मास्टर इन मार्केटिंग मैनेजमेंट कर सकते हो, बहुत सारा कोर्स आपको कर सकते हो, ठीक है। Government job after B B A, B B A के बाद आप U P S C, M P S C भी कर सकते हो आप, जो यू पी एस सी काफ़ी फेमस है, आप वहाँ से प्रिपरेशन कर सकते हो। लाइक सिविल सर्विसेज कर सकते हो, R R B N T P C कर सकते हो, S C, S E B I कर सकते हो, R B I grade B ये वगैरह वगैरह आप कर सकते हो, ठीक है। तो वो चीज़ें आप देख लेना, ये कंक्लूजन आप देख लेना। कोर्स स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं, तो चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम रहने वाला है, C B C S system, ठीक है। तो सेमेस्टर वन में आपको principle of management and organisation behaviour पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद बिजनेस अकाउंटिंग पढ़ना पड़ेगा, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, आपको बिजनेस कम्युनिकेशन एंड कम्युनिकेटिव इसके लिए इतना पढ़ना पड़ेगा फर्स्ट सेमेस्टर में। उसके बाद सेकेंड सेमेस्टर में आपको स्टैटिक्स फॉर बिजनेस डिसीजन पढ़ना पड़ेगा, मैनेजरियल इकोनॉमिक्स, बिजनेस एथिक्स, तो ये सारे इतना कोर्स है। थर्ड सेमेस्टर में आप देख सकते हो, फोर्थ सेमेस्टर में आप देख सकते हो, ये फिफ्थ सेमेस्टर में आप देख सकते हो, ये सारा कोर्स स्ट्रक्चर है। सिक्स सेमेस्टर में आप देख सकते हो, इतना सब्जेक्ट आपको पढ़ना पड़ेगा। आइए अब हम लोग बात कर लेते हैं फीस स्ट्रक्चर से रिलेटेड और एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड, ठीक है। तो आपको अगर बीबीए करना है तो सिक्स मंथ का आपको यानी पर सेमेस्टर यहाँ पे फ़ीस लगता है, तो टोटल छः सेमेस्टर होने वाला है, तो फर्स्ट सेमेस्टर का आपका फ़ीस लगभग चालीस हज़ार एक सौ पचास रुपया रहने वाला है, ठीक है। और सेकेंड सेमेस्टर में ये फ़ीस थोड़ा सा कम लगता है। तो पिछले साल का ये फ़ीस है, हो सकता है इस साल पाँच परसेंट या दस परसेंट का इंक्रीजमेंट होगा। तो ये ये मान के चलो फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास आपका फ़ीस रहने वाला है या इतना ही रहेगा, ठीक है। क्योंकि थोड़ा सा फ़ीस ज़्यादा है, पर यहाँ से जो आप करके जाओगे काफ़ी अच्छा ये मिलेगा, ठीक है। कोर्स का टाइमिंग भी आपको दिखा देते हैं। कोर्स का टाइमिंग आपका जो रहने वाला है, डे सेशन में ये चलता है, कोएड रहता है, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन रहते हैं और एक ही सेशन चलता है इसमें, जो दस बजे से सुबह शाम के पाँच बजे तक चलता है।
हर मंडे टू फ्राइडे आपका क्लासेस रहता है, ठीक है। तो क्लासेस के मामले में यहाँ पे क्लासेस काफ़ी अच्छी चलती है और फैकल्टी काफ़ी अच्छी है यहाँ की। और जो बीबीए के लिए अगर जिनका एडमिशन अगर मिल जाता है तो काफ़ी बढ़िया रहता है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा बीबीए के लिए कंपटीशन कुछ हाई रहता है। स्टार्टिंग में आपको नब्बे से ऊपर ही कटअप रहते हैं और लास्ट लास्ट तक एटी एट एटी फाइव तक अगर आप रहे तो डेफिनेटली हो जाएगा, जनरल का बता रहा हूँ, ठीक है। उसके एटी से बिलो एटी रहेगा तो मुश्किल है होना, आप दूसरे कोर्स में आप ट्राई कर सकते हो। बीबीए में यहाँ पे एटी से नीचे रहेगा तो मुश्किल है होना, ठीक है। तो आपका एडमिशन कैसे होगा, तो देखिए आपका एडमिशन जो होगा मेरिट बेस्ड एडमिशन होगा। तो आपको एडमिशन कब से स्टार्ट होगा, तो आपका एडमिशन उसी दिन से स्टार्ट होगा जब आपका ट्वेल्थ बोर्ड का रिजल्ट आ जाएगा। सीबीएसई के जैसे ही रिजल्ट आएगा उसका कल होके यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने का चार सौ रुपये इनका चार्ज रहता है। तो फोर हंड्रेड आप जैसे ही पेमेंट करोगे तो उसके बाद आपको चॉइस फिलिंग करने का मौका दिया जाएगा। तो उसमें आप अपना कोर्स डालिएगा, वहाँ से आपको मेरिट बनेगा आपके मार्क्स के हिसाब से। तो सबसे पहले यही बोलूँगा कि अगर आप ट्वेल्थ में अच्छे से तैयारी करो, ठीक है, तो ट्वेल्थ में अच्छा नंबर आ जाए तो डेफिनेटली यहाँ पे एडमिशन मिल जा, मिल जाएगा और यहाँ पे आप आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये ओवरऑल यहाँ पे ऐसा प्रोसेस रहता है। तो होप मैंने ये आपको पूरा डिटेल समझा रखा है। तो अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके बताइए, मैंने कोशिश की आपको सही से समझाने के लिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर और ख्याल रखें अपना।